इस जानको नमस्ते मैं डौक्टर अनुजा केलकर मैं सैकेट्रिस्ट हूँ डी अडिक्शन स्पेशालिस्ट हूँ और केलकर तुवनकर साइकेट्रिसिंग हो गोरबंदर ठाने में as a psychiatrist प्रैक्टिस करें। आज हम बात करेंगे एंगर और एंगर management पे एंगर याने गुस्सा गुस्सा काफी normal चीज है और वो किसी को भी आ सकती है लेकिन एंगर और aggression में फरक होता है अगर गुस्सा हमें आ रहा है तो ठीक है वो हानिकारक नहीं है लेकिन अगर बार-बार गुस्सा का outburst हो रहा है वो limit के बाहर जा रहा है तो वो हानिकारक है जनरली क्या होता है कि गुस्से की वजह से हमारे life पे हमारे brain पे हमारे शरीर पे उसका बहुत बुरा असर पड़ता है अब गुस्से के क्या-क्या causes है किसकी वजह से हमें आंगर आता है तो एक हेरिडिटी उसमें से है काफी लोग जो आते हैं वो बोलते हैं कि हमारे घर में गुसा ना सभी को आता है चाचा को आता है दादा जी को आता है पापा को आता है या भाहिया को आता है तो हमारे घर में गुसा ये बहुत कॉमन है तो ऐसे हेरिडिट किसी ने दुख दिया है या किसी ने दुखी किया है हम दुखी है फ्रस्टेटेटेड है स्ट्रेस्ड है या फिर किसी ने धोका दिया है किसी ने नीचा दिखाया है कि किसी ने बंदमाशी की हमारे साथ कि यह हमारा फायदा उठाया तो इसकी वज़े से भी हम genuinely Seriously हो जाता है और यह है कौजिस अब क्या होता है कि एंगर की वज़े से हमारे शरीर पर effect पड़ता है याने क्या-क्या physiological changes याने शरीरिक बदलाव क्या होते है एक तो adrenalin नाम का chemical है वो release होता है blood में उसका secretion बढ़ जाता है उसके साथ heart rate बढ़ता है BP बढ़ जाता है और muscles tight हो जाती है पूरे शरीर की पसीन आने लगता है सास फूलने लगती है यह सब changes हम अनुभाव करते हैं एंगर के अलग-अलग प्रकार है first है behavioral anger याने की शारीरिक जो हम aggressiveness दिखाते हैं मार पिट करना तीजे थोड़ फोड़ करना उसको behavioral anger गोलता है verbal anger याने बातों से गाली गलोच करना बढ़ करना या जादा बोलना चिल लाना सामने वाले पर यह वर्बल आंगर हो गया उसके बात थर्ड आता है passive anger याने चीजे तोड़ फोड नहीं करना गाली गलोच नहीं करना लेकिन कुछ कमेंट पास करना सामने वाले को नीचा दिखाना जिससे की वह हर्ट हो और हमारा गुस्सा बाहर निकले उसको बोलता है passive anger चौथा है self-inflicted anger याने खुद को तकलिफ पहुचाना खुद को मारना या खुद को ऐसी चोट देना कि जिससे वह एंगर बाहर निकले और लास्ट वाला है chronic anger याने बाद बाद पे गुस्सा करना बाद बाद पे चिड़चड़ापन करना और बहुत सालों से यह चल रहा है तो ऐसे अलग-अलग प्रकार के एंगर है अब इसमें काफी गलत फैमी लोगों के मन में है जैसे कि फॉस्ट गुस्सा आता है तो उसे बाहर निकालना चाहिए इसलिए हम एग्रेसिव होते हैं याने हम वेंट आउट हो जाते हैं हमारा दिमाग फ्री हो जाता है हमारा शरीर फ्री हो जाता है तो ऐसा जाताना जरूरी है लेकिन यह है जरूरी नहीं कि आप एग्रेसिव हो इसके लिए अब जरूर जाता सकते हैं तो झाल सकते हैं तो ऐसा भी नहीं है गुस्सा करना उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि सामने वाले को आपको इंप्रेस करना है तीसरा कि गुस्सा करना हमारे हाथ में नहीं है हमको गुस्सा आता है और हम वो दिखाते हैं वो जताते हैं लेकिन नहीं गुस्सा कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी है वो कैसे करना है उसके क्या टेकनीक्स है और अगर नहीं कंट्रोल किया तो क्या तकलीफे हमको सहन करनी पड़ती है ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी ये आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो आप लाइक कीजे शेर कीजे सब्सक्राइब कीजे और जादे से जादा लोगों तक पहुचाने के लिए हमारी मदद कीजे धन्यवाद